Abhyaskul classes में आपका स्वागत है। वीडियो में हम रेवेन्यू सिस्टम जो Mughal India में था उसे डिस्कस करेंगे। बेसिकली ये यहाँ से आपको दो से तीन इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स देखने को मिलेंगे। सबसे पहले असेसमेंट और कलेक्शन की बात करते हैं कि कैसे असेस करना है और फिर कलेक्ट कैसे करना है। तो land assessment conducted before the actual revenue collection. Payment option क्या होते थे? कैश या फिर काइंड में। काइंड का मतलब कि डायरेक्ट आप गेहूं दे दो, जो भी चीज़ आपने बोई है वो दे दो, ठीक है। तो यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स है, एक है जमा, जमा या हासिल। जमा का मतलब कि amount assess on the land, सिर्फ आपको लैंड बता, लैंड दिखा देंगे, इतनी लैंड है, इसके ऊपर आपको अमाउंट बता देंगे कि इतनी अमाउंट है, तो वो जमा हो गया। हासिल क्या होता है कि जो एक्चुअली में हासिल हुआ, अमाउंट एक्चुअली कलेक्टेड। तो इन दोनों में फर्क है। मान लो कि मैंने ये बोला कि एक एकड़ जमीन के ऊपर मान लो मुझे हज़ार रुपये टैक्स चाहिए, पर एक्चुअली में मुझे कलेक्ट हुआ सात सौ रुपये, तो वो हासिल हो गया। फिर है आमिल गुजार, ये रिवेन्यू कलेक्टर होता था। क्या होता था? जो रिवेन्यू को कलेक्ट करता था, responsible for the collection process. फिर classification of lands by Todarmal, तो यहाँ से चार इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स है जो टोडरमल साहब ने चार लैंड्स को चार पार्ट्स में वर्गीकृत किया था। सबसे पहले पोलज, ये एनुअली कल्टीवेट होती थी, नेवर फैलो, कभी भी खाली नहीं जाती थी, नेवर फैलो, तो पोलज याद रखने की बिल्कुल हमेशा भरी हुई। फिर है पार्वती, पार्वती, पार्वती कह सकते हो आप इसे, left uncultivated to recover strength. जैसे जमीन की स्ट्रेंथ होती है ना कि अगर आप लगातार उसके ऊपर फसलें उगा रहे हो तो एक टाइम के बाद वो फसलें उगाना बंद कर देगी, तो पार्वती क्या होती थी कि कुछ टाइम के लिए खाली रख देंगे to recover the strength, once in two years, इसे कल्टीवेट करते थे दो सालों में एक बार। फिर है छाछर, इसे तीन से चार साल के लिए खाली रखते थे, बंजर को पाँच से छह सालों के लिए खाली रखते थे। तो पोलज, पार्वती, छाछर, बंजर, ये चार कीवर्ड्स आपको याद रखने हैं। कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स अगर हम देखें तो एग्रीकल्चर पे एम्फेसाइज किया जाता था, जो क्लासिफिकेशन ऑफ लैंड है ये वही चीज रिफ्लेक्ट करते हैं, ठीक है। फैलो लैंड कंसिडरेशन मतलब डिफरेंट कैटेगरीज हाईलाइट करती है strategic use of fallow land to maintain soil fertility. मतलब देखो कितना सॉइल फर्टिलिटी का ध्यान में रखते हैं कि अच्छा छाछर है, बंजर है, इसके ऊपर पाँच से छः सालों के बाद उगाएंगे। पर आज के टाइम पे क्या होता है कि कॉन्टिन्यूटी में फर्टिलाइजर, आर्टिफिशियल केमिकल्स का यूज करके कॉन्टिन्यूटी में बोते रहते हैं, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स में देखा जाए तो Akbar's decree reflect administrative reform. उसके बाद डिस्टिंक्शन बिटवीन जमा एंड हासिल emphasize the efficiency and accuracy in the revenue collection, मतलब पहले एस्टिमेट लगाना और उसके बाद एक्चुअली में कलेक्शन करना। तो जमा, हासिल और ये चार वर्ड पोलज, पार्वती, चाचर, बंजर, ये आपको ध्यान में रखना है।